Panchayat सीज़न 1 और सीज़न 2 की सक्सेस के बाद अब मेकर सीज़न 3 लाने को रेडी हैं और इसकी रिलीज़ डेट मई 28 बताई जा रही है। और मेकर्स ने एक ट्रेलर भी ड्रॉप किया है जो कि काफ़ी मज़ेदार नज़र आ रहा है। मुझे ट्रेलर बहुत पसंद आया। इसमें पहले दो सीज़न की वाइब भी महसूस हो रही है। कुछ दिन पहले ये सुनने को मिल रहा था कि पंचायत सीज़न 2 में Jitendra Kumar, जो कि सचिव जी का रोल प्ले कर रहे हैं, उनको रिप्लेस कर दिया जाएगा नए सचिव जी के साथ, जो कि बहुत शॉकिंग था। पर अब ट्रेलर देख के यह स्पष्ट हो गया है कि नए सचिव बस थोड़े टाइम के लिए ही आएंगे। पूरे सीज़न में हमें Jitendra Kumar जी ही सचिव जी के रोल में देखने को मिलेंगे, जो कि एक अच्छी खबर है, क्योंकि Jitendra Kumar एक बहुत अच्छे एक्टर हैं और सचिव जी के रोल में हमें वो काफ़ी अच्छे लगते हैं। सीज़न 3 की शुरुआत वहीं से होगी जहां की सीज़न 2 ख़त्म हुआ था। जैसा कि हमने देखा था, सीज़न 2 के एंड में एमएलए गुस्सा होकर सचिव जी का ट्रांसफ़र करवा देते हैं और उनकी जगह एक नए सचिव को गांव में भेजा जाता है। और ट्रेलर देख के यह स्पष्ट भी हो गया है कि गांव वाले नए सचिव को भगा देते हैं और किसी तरह से अपने पुराने सचिव यानी कि Jitendra Kumar को वापस ले आते हैं। ट्रेलर में यह साफ दिख रहा है कि ये सीज़न 2 प्रधानी के इलेक्शन के इर्द गिर्द घूमेगा और प्रधान के चुनाव में हमारी मंजू देवी, जो कि फुलेरा गांव की प्रधान है, अभी उनके ऑपोजिट में क्रांति देवी और भूषण कुमार, जिनको गांव वाले बनराकस के नाम से बुलाते हैं, वो खड़े होंगे। और जैसा कि आपने पिछले दो सीजन में देखा होगा कि मंजू देवी और उनके पति बृजभूषण का 36 का आंकड़ा चलता है क्रांति देवी और भूषण से। इनकी नोक-झोंक देखने में हमें और मज़ा आने वाला है। इस सीजन में ग्राम पंचायती में हमें एमएलए का भी इन्वॉल्वमेंट देखने को मिलेगा, जहां उसने ये सोच लिया है फुलेरा गांव के प्रधान और सचिव से बदला लेना है। सीजन 2 में जैसा कि हमने देखा था कि एमएलए और सचिव जी के बीच एक काफ़ी बातें बिगड़ गई हैं और एंडिंग में प्रधान जी ने एमएलए को गांव में घुसने से भी रोक दिया है, क्योंकि वो हमारे उपप्रधान प्रहलाद के बेटे, जो कि कश्मीर में आतंकवादियों से लड़ते हुए शहीद हो गया था, उनका यूज़ करके अपना इलेक्शन लड़ रहा था, इसीलिए उन लोगों के बीच में मतभेद हो गया था। इन सब गर्मा गर्मी के साथ साथ हमें सचिव जी और प्रधान जी की बेटी रिंकी के बीच में प्यार बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है और कॉमेडी तो इस सीरीज़ की जान है, वो तो हमें देखने को मिलेगी ही। अब बस देखना है कि सब चीज़ों को लेकर वो कहानी को कितना इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। इससे मुझे काफ़ी उम्मीद है। पिछले दो सीज़न बहुत अच्छे थे, उम्मीद करता हूँ कि ये सीज़न भी बहुत अच्छा हो, कोई गड़बड़ी ना हो। वेट करते हैं 28 मई का, जब ये सीरीज़ हमें Amazon Prime पे देखने को मिलेगा। इस वीडियो में आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।